दोस्तों, अगर rail यात्रा के दौरान आप भी छोटी छोटी गलतियाँ करते हैं तो सावधान हो जाइए, नहीं तो आपकी यात्रा खराब हो सकती है। यात्रा के दौरान भूल से भी यदि rail लाइन पार करना, रेलवे परिसर में गंदगी फैलाना, चेन खींचना, rail परिसर में झगड़ा करना, प्लेटफॉर्म से ट्रेन की ओर झांकना जैसे कार्य करते हैं तो ये अपराध है। रेलवे एक्ट में इस पर सज़ा का भी प्रावधान है, इसमें सज़ा के साथ जुर्माना भी हो सकता है। दूसरी ओर ज़बरदस्ती rail रोकना बड़ा अपराध है, जिसकी सज़ा भी बड़ी है। विरोध प्रदर्शन के लिए rail को भी निशाना बनाया जाता है, rail रोक दी जाती है। रेलवे एक्ट के तहत ऐसा करने पर दर्ज मुकदमे में चौदह साल तक कैद हो सकती है। और चलिए दोस्तों, अब हम जानते हैं ऐसी छोटी छोटी बात जिस पर रेलवे में किस धारा के तहत सज़ा या जुर्माने का प्रावधान है। और आप भी अब सावधान हो जाइए और ना आप भी ऐसी छोटी छोटी गलतियाँ मत कीजिए। दोस्तों, सबसे पहली गलती लोग करते हैं रेलवे स्टेशन परिसर में गंदगी फैलाने की। तो दोस्तों, इसमें यह है कि स्टेशन प्रशासन रेलवे सुरक्षा बल के साथ मिलकर गंदगी फैलाने वालों पर नज़र रखता है और मौके पर पकड़े जाने लोगों पर पाँच सौ रुपये जुर्माना वसूला जाता है। और रेलवे प्रशासन की ओर से स्टेशन परिसर में साफ सफाई पर विशेष जोर दिया जा रहा है। इसको देखते हुए रेलवे प्रशासन अब प्रतिदिन स्टेशन पर गंदगी फैलाने वालों पर नज़र रखेगी। इसमें आरपीएफ के जवानों की मदद ली जाएगी। गंदगी फैलाते मिलने पर संबंधित व्यक्ति पर जुर्माने की कार्रवाई की जाएगी। रेलवे प्रशासन की ओर से स्टेशन पर प्रत्येक गाड़ी की अनाउंसमेंट के दौरान सफाई को लेकर भी यात्रियों को संदेश दिया जा रहा है। दोस्तों, अगली गलती लोग बहुत करते हैं कि प्लेटफॉर्म से ट्रेन देखने के लिए झांकते हैं। तो दोस्तों, प्लेटफॉर्म के किनारे खड़े होकर आती हुई ट्रेन को झांकना अपराध की श्रेणी में शामिल है। यात्रियों की सुरक्षा के लिए प्लेटफॉर्म किनारे से डेढ़ फीट तक पीली लाइन या पीले रंग के पत्थर लगे होते हैं। ट्रेन आते समय पीली लाइन से बाहर खड़े होने का नियम है। रुकने पर ही ट्रेन के अंदर जाना चाहिए। रेलवे नियमों का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ पाँच सौ रुपये जुर्माना या एक माह की सज़ा का प्रावधान है। आरपीएफ ऐसे यात्रियों को पकड़कर रेलवे एक्ट की धारा एक सौ सैंतालीस के तहत कार्रवाई करती है। दोस्तों, तीसरी गलती है कि रेलवे लाइन पार करना। दोस्तों, रेलवे लाइन पार करने वाले भी अब होशियार और सावधान हो जाएं, क्योंकि एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म पर जाने के लिए rail यात्री शॉर्टकट यूज़ करना बंद कर दें, वरना उनकी यात्रा पर, पर ग्रहण लग सकता है। रेलवे सुरक्षा बल ने लाइन पार करने वालों के खिलाफ कार्रवाई कर सकता है। Rail अधिनियम के तहत लाइन पार करने वालों पर 500 से 1000 रुपये तक जुर्माना लगाने का प्रावधान है और जुर्माना भुगतान नहीं करने वालों को तीन महीने के लिए जेल भेजने का भी प्रावधान है।
और दोस्तों, अगली गलती है रेल परिसर में झगड़ा करना व अभद्रता करने पर भी कार्रवाई। रेलवे स्टेशन परिसर में ज़ोर ज़ोर से बातें, झगड़ा करने, अभद्र व्यवहार पर रेलवे की धारा 145 के तहत कार्रवाई होती है। इसके लिए भी पाँच सौ रुपये जुर्माना या एक माह के जेल की सज़ा है। ड्यूटी पर तैनात रेलवे कर्मचारी के कार्य में बाधा उत्पन्न करने पर धारा 146 के तहत कार्रवाई होती है। दोस्तों, अगली गलती है कि लोग सीट ना मिलने पर महिला कोच में बैठ जाते हैं। दोस्तों, ट्रेन में भीड़ होने पर लोग महिला कोच या दिव्यांग कोच में चले जाते हैं। ऐसा करने से पहले एक बार अवश्य सोचें। महिला कोच में सवार पुरुष यात्री रेलवे एक्ट की धारा एक सौ बासठ और दिव्यांग कोच में गैर दिव्यांग के सवार होने पर 155 के तहत कार्रवाई होती है। इसके अलावा ट्रेन की छत या पायदान पर बैठकर सफ़र करने वालों के खिलाफ एक सौ छप्पन के तहत कार्रवाई सुनिश्चित की गई है। इसमें भी पाँच सौ रुपये का जुर्माना लगता है या एक माह के कारावास की सज़ा हो सकती है। दोस्तों, अगली सज़ा की बात करें तो वो है कि अनावश्यक चेन पुलिंग। दोस्तों, कभी-कभी रेल यात्रा के दौरान बिना किसी काम के मतलब अनावश्यक रूप से लोग चैन पुलिंग कर देते हैं। अब ऐसा करने पर एक हज़ार जुर्माना व तीन माह की कैद होती है। इसी तरह रेलवे की संपत्ति की चोरी करने पर थ्री रेलवे प्रोटेक्शन एक्ट में तीन वर्ष की सज़ा भुगतनी पड़ सकती है। तो दोस्तों, आप अब ऐसी छोटी-छोटी गलतियों में, में भी अपना आप सुधार कीजिए और ऐसी छोटी-छोटी गलतियाँ मत कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।